नमस्कार साथियों, Infusion Notes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं कपिल तिवारी आज आपके सामने एक बहुत ही खास सेशन लेकर मौजूद हूँ। इसमें अपने बात करेंगे चीन ने ऐसा क्या कर दिया कि पूरी दुनिया में चीन ही चीन हो रखा है। चीन अमेरिका को भी पछाड़ चुका है। अब ऐसा कुछ चीन ने किया है, उस पर हम विस्तृत रूप से जानकारी लेंगे। और ये सेशन आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। ये चीज़ें जो बेसिक चल रही है वर्ल्ड में क्या हो रहा है, इसके लिए सेशन बनाए जाते हैं हमारी टीम द्वारा। कंटेंट बहुत ही शानदार आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले सुर्खी से कि क्या चीन ने गोबर गैस से रॉकेट अंतरिक्ष में भेज दिया। तो आप ये कहोगे सर ऐसा कैसा हो सकता है कि मीथेन से कैसे कोई रॉकेट है जो अंतरिक्ष में भेज सकता है, परंतु चीन ने यह कर दिखाया है। चीन टेक्नोलॉजी के मामले में अमेरिका से भी आगे निकल चुका है। अमेरिका ने ऐसी कोशिश की थी लेकिन उसमें अमेरिका असफल रहा था। चीन वाले अभी कुछ भी कर सकते हैं टेक्नोलॉजी के मामले में। इस पर अपने देखते हैं कि चीन ने गोबर गैस से किस प्रकार रॉकेट है जो अंतरिक्ष में लॉन्च कर दिया। इस पर जानेंगे संपूर्ण जानकारी, किस तारीख को लॉन्च किया, कौन से रॉकेट से लॉन्च किया, क्या नाम इसका रखा जो लॉन्च किया, इस पर अपने विस्तृत रूप से देखेंगे। तो शुरुआत करते हैं। चीन की एक जो निजी कंपनी है एरोस्पेस लैंडस्केप ने 12 जुलाई को यह कारनामा दुनिया को कर दिखाया। चीन की निजी कंपनी का नाम पूछे तो आपको पता होना चाहिए, एरोस्पेस लैंडस्पेस ने 12 जुलाई को यह कारनामा दुनिया को कर दिखाया। पहले मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन रॉकेट को कक्षा में लॉन्च कर दिया। ये देखिए, पहले जो पहला है मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन रॉकेट है, इसको लॉन्च कर दिया है। चीन की निजी कंपनी का नाम पूछे तो आपको पता होना चाहिए, एरोस्पेस लैंडस्पेस ने यह 12 जुलाई को इस कार्यक्रम को संपूर्ण कर दिया। इस कदम ने नेक्स्ट जनरेशन के लॉन्च व्हीकल्स को अंतरिक्ष में भेजने में अमेरिकी प्रतिद्वंदी, ये मैंने आपको पहले सुर्खियों में बात की थी तभी बताया था कि अमेरिका की जो निजी कंपनी है स्पेस एक्स ने इस प्रकार की कोशिश की थी, परंतु स्पेस एक्स इसमें सफल नहीं हो पाया था। लेकिन चीन की निजी कंपनी एरोस्पेस लैंड स्पेस ने इसमें सफलता हासिल कर ली है। इस कदम ने जो नई जनरेशन जो बन रही है टेक्नोलॉजी, उसके लिए एक अंतरिक्ष में भेजने में जो भेजा है मीथेन लिक्विड गोबर गैस लिक्विड ऑक्सीजन रॉकेट है, उसमें सफलता हासिल करने के बाद अब नए नए तरीके से जो रॉकेट हैं अंतरिक्ष में भेजे जा सकेंगे। आगे बढ़ते हैं, अब इस पर बात करते हैं कि चीन की निजी कंपनी ने 12 जुलाई को उनके जो स्थानीय समय अनुसार है, चीन के 9 बजे के अनुसार रेगिस्तान, गोबी रेगिस्तान, ये कोई जगह का नाम है, गोबी रेगिस्तान में स्थित जियोकॉन सैटेलाइट, ये सिस्टम है जियोकॉन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से जुके टू, इसका नाम क्या है तो आपको ये पता होना चाहिए, जुके टू इसका नाम है। गोबी रेगिस्तान ये जगह है चीन में, और 12 जुलाई का 12 जुलाई को 9 बजे के स्थानीय समय अनुसार इसको रॉकेट को लॉन्च किया। आपसे पूछे जिक्वे जिक्वॉन सैटेलाइट लॉन्च, ये सेंटर है, जिक्वॉन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर है। नाम क्या दिया है इसको जो लॉन्च किया है, इसको जुके टू नाम दिया है।
अब चीन ने इसको किस प्रकार भेजा, इस पर भी बात करते हैं। चीन ने पहले भी इस पर प्रैक्टिकल किया था, लेकिन उसमें उसे सफलता नहीं मिली थी। लेकिन चीन वाले पीछे काटने वाले थे। इस रॉकेट की लॉन्चिंग सफल रही और यह सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित भी हो गया है। ताज़ा सूचना यह है कि इस रॉकेट की जो लॉन्चिंग थी वह सफल रही और यह सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित हो गया है। यह उपलब्धि हासिल करने वाला दुनिया का पहला रॉकेट बन गया है। चीन का रॉकेट का क्या नाम है तो आपको पूछे तो जूके टू, इसको याद रखना। ये पूछ सकता है आपको कि पहले मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन सिस्टम से लॉन्च किए गए अंतरिक्ष, चीन ने जो रॉकेट लॉन्च किया है अंतरिक्ष में, उसका क्या नाम है? जूके टू है। ऐसा करने वाला चीन है जो पहला राष्ट्र बन चुका है। इससे पहले अमेरिका ने कोशिश की थी, अमेरिका की निजी कंपनी स्पेस एक्स इसमें असफल रहा था। जो पूरी तरह से ये जो है पूरी तरह से मीथेन और तरल ऑक्सीजन द्वारा संचालित होगा। ये भी पूछ सकता है कि इसको लॉन्च किया है जूके टू, ये किससे संचालित होगा, तो आपको इसका भी पता होना चाहिए। तो आपका आंसर होगा मीथेन और तरल ऑक्सीजन से यह संचालित होगा। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए इस प्रकार से लॉन्च किया था 12 जुलाई को स्थानीय समय अनुसार 9 बजे, जो गोबी रेगिस्तान है उससे इसको लॉन्च किया था जूके टू को। अब जानते हैं कि उच्च प्रदर्शन और कम लागत वाले मीथेन संचालित रॉकेट बनाया है चीन ने, तो इसको क्यों बनाया, इसके क्या फायदे हैं। चीन भी कोई भी अगर टेक्नोलॉजी लाता है तो इसमें कुछ ना कुछ फायदा अवश्य होता है, इसीलिए चीन नई नई टेक्नोलॉजी का आविष्कार करता है। इसमें देखिए ये बताया गया है कि मीथेन संचालित जो ईंधन है उच्च प्रदर्शन और कम परिचालन लागत होते हैं, कि इनमें जो खर्चा आता है वह कम खर्चा आता है और उच्च प्रदर्शन है, उनकी क्वालिटी अच्छी होती है, लंबे समय तक कार्यरत रहते हैं। इसलिए चीन ने मीथेन संचालित जो इंजन बनाया था जूके टू के लिए। आगे बढ़ते हैं, इसको दोबारा प्रयोग करने वाले रॉकेट की विकासशील प्रवृत्ति के लिए भी उपयुक्त है। इनका दोबारा भी अगर उपयोग लेना चाहें तो इनका दोबारा भी उपयोग लिया जा सकता है। इस टेक्नोलॉजी को रॉकेट विज्ञान के नए युग में एक नया प्रयोग माना जा रहा है। ये जो टेक्नोलॉजी में सफलता हासिल किया है चीन ने, उसको इस जो वर्तमान समय में एक नया प्रयोग माना जाता है। माना जा रहा है कि ये बहुत बड़ी बात है कि मीथेन संचालित रॉकेट है जो अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक लॉन्च चीन के द्वारा कर दिया गया है। चीन ने अमेरिका जो प्रतिद्वंदी माना जाता है चीन का, उसको भी पछाड़ दिया है। इससे पहले अमेरिका ने स्पेस एक्स नामक के कंपनी है, निजी कंपनी, उससे यह प्रयास किया था, लेकिन उसमें उसे सफलता नहीं मिली थी। इस ये देखिए अप्रैल में स्पेस पायनियर के मीथेन संचालित तियानलो टू के सफल परीक्षण के बाद जूके टू का सफल परीक्षण चीन के निजी एरोस्पेस क्षेत्र के लिए एक बड़ी सफलता है। ये मैंने आपको बताया जूके टू का सफल परीक्षण हो गया, यह चीन के लिए एक बहुत बड़ी सफलता है। चीन की निजी कंपनी होगी एरोस्पेस, ये इसके एरोस्पेस के लिए बहुत ही बड़ी उपलब्धि की बात है। चीन ने अप्रैल महीने में ये देखिए, चीन ने इससे पहले चीन ने अप्रैल महीने में केरोसिन ऑक्सीजन रॉकेट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था, उसी में भी उसने सफलता प्राप्त की थी। अब चीन टेक्नोलॉजी के मामले में कहीं आगे बढ़ रहा है लगातार, लेकिन अमेरिका भी इसे बार बार प्रयास कर रहा है कि वह भी इस प्रकार की टेक्नोलॉजी को लाए और दुनिया में अपना नाम है जो उसका प्रभुत्व है उसको और ज़्यादा बढ़ाए। लेकिन चीन अमेरिका से फ़िलहाल तो एक कदम आगे ही हमको दिखाई दे रहा है। हमारे द्वारा ये सेशन आपको कैसा दिया गया, सेशन आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।